हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। स्वागत है आप सबका SHIVKRUPA CLASSES पर। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग UP Police Constable exam 2024 में पूछे जा सकने वाले most important GK GS व करंट अफेयर्स के प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। दोस्तों, ये सारे क्वेश्चंस हमारे आपके एग्जाम में पूछे जाने वाले प्रश्नों के सभी टॉपिक्स, प्रश्नों के लेवल व प्रश्नों के ट्रेंड्स, इसके अलावा दोस्तों आपके प्रीवियस ईयर एग्जाम्स के प्रश्नों को पूरी तरह से एनालाइज करके बनाया गया एक मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो है। तो दोस्तों, आप लोग इन्हें कॉन्सेंट्रेट होकर सॉल्व करें। क्वेश्चंस कम सॉल्व होने पर पुनः प्रश्नों का रिवीजन करें ताकि UP Police Constable exam 2024 में आप लोग जीके जीएस करंट अफेयर्स व यूपी स्पेशल्स के प्रश्नों में आप लोग अच्छे से अच्छा स्कोर कर सकें। ध्यान रखें दोस्तों, आपके एग्जाम में आपका पूरा जीके यानी कि हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स, पूरा आपका मिससेलेनियस यानी विविध का चैप्टर, पूरा आपका जीएस यानी कि जनरल साइंस, करंट अफेयर्स व यूपी स्पेशल, इन सभी टॉपिक्स का अच्छा खासा वेटेज है। 76 नंबर के क्वेश्चंस आपके इन सभी टॉपिक से पूछे जाएंगे। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा समय न लेते हुए हम लोग इन सभी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों को सॉल्व करना शुरू करते हैं। दोस्तों, क्वेश्चन नंबर वन है हमारा, केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड यानी कि सीबीएसई के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? रिसेंटली करंट से मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, बिल्कुल आपके ट्रेंड में है, आपके लेवल में है। क्वेश्चन है हमारा, केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड यानी कि सीबीएसई के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? करेक्ट आंसर होगा राहुल सिंह। अब चूंकि दोस्तों करंट से हमारा क्वेश्चन आया हुआ है तो इस टॉपिक से जितने भी क्वेश्चंस बनते हैं अधिकांश प्रश्नों को हम लोग यहीं पे कवर करेंगे। यही हमारे प्रिपरेशन की स्ट्रेटजी है दोस्तों कि जिस भी टॉपिक्स को हम लोग उठाएंगे उस टॉपिक्स के अधिकांश प्रश्नों को पूरे एक्स्ट्रा फैट के साथ वहीं पे कवर करेंगे। ध्यान दीजिएगा दोस्तों, आप लोग सारे क्वेश्चन सेलेक्ट रखे गए हैं। पहला क्वेश्चन है हमारा, इक्यानवे इंटरपोल महासभा 2023 कहाँ आयोजित हुई? करेक्ट आंसर होगा वियना ऑस्ट्रिया में। कहाँ पे? वियना ऑस्ट्रिया में। एक एक क्वेश्चन दोस्तों आपके एग्जाम के लिए यहाँ पे सुपर लगाए गए हैं, आप लोग इन सभी प्रश्नों को रिवाइज जरूर करेंगे। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन है हमारा, वर्ष 2024 के लिए प्रथम सेना कमांडर सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया? तो नई दिल्ली में किया गया है। कहाँ पे? नई दिल्ली में। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, विश्व सरकार शिखर सम्मेलन 2024 का आयोजन कहाँ किया गया है? तो दुबई के यूएई में किया गया है। दोस्तों ध्यान रखेंगे, यूएई के दुबई में किया गया है। एग्जैक्ट लोकेशन को भी पूरी तरह से आप प्रिपेयर रखें ताकि अगर आपके ऑप्शन में यही आए तो आपके क्वेश्चन मिस ना हो, ना ही आप लोगों को तुक्का लगाना पड़े। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। क्या है? तिरालीसवां आसियान शिखर सम्मेलन 2023 कहाँ आयोजित किया गया? तो इंडोनेशिया के जकार्ता में किया गया है। सब कुछ पूरी तरह से आप अपडेट रहेंगे। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन है, शंघाई सहयोग संगठन यानी कि एससीओ, जिसका पूरा नाम है शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन, पूछा जा रहा है शिखर सम्मेलन 2023 कहाँ आयोजित हुआ? तो भारत में किया गया। नेक्स्ट जी ट्वेंटी जो कि अब जी ट्वेंटी वन हो चुका है, यानी कि अफ्रीकन यूनियन एक नया सदस्य इसमें शामिल हो चुका है। पूछा जा रहा है कि शिखर सम्मेलन 2023 की अध्यक्षता किस देश ने की है? तो भारत ने की। इसी के साथ अपडेट रखेंगे जो कि पीडीएफ में मेंशन है कि जो जी ट्वेंटी यानी कि जी ट्वेंटी वन शिखर सम्मेलन 2024 की अध्यक्षता कौन सा देश करेगा? तो ब्राजील करेगा। आगे बढ़िएगा, क्वेश्चन है, साठवें म्यूनिख साठवें म्यूनिख सुरक्षा सम्मेलन 2024 का आयोजन कहाँ हुआ है? तो जर्मनी में हुआ है। वह संयुक्त राष्ट्र जल सम्मेलन 2023 कहाँ आयोजित किया गया है? तो अमेरिका के न्यूयॉर्क शहर में। पूरी तरह से आप अपडेट रहेंगे। आगे बढ़िएगा, क्वेश्चन है दोस्तों, पहले वैश्विक बौद्ध सम्मेलन 2023 की मेजबानी किस देश ने की है? तो भारत ने की है। नेक्स्ट 2023 में विश्व स्वास्थ्य शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया? तो बर्लिन, जर्मनी के बर्लिन शहर में, यानी कि बर्लिन राजधानी में। नेक्स्ट 2023 में छठवां हिंद महासागर सम्मेलन कहाँ आयोजित हुआ? तो बांग्लादेश के ढाका में किया गया। वह आठवें वैश्विक प्रौद्योगिकी सम्मेलन 2023 की मेजबानी किस देश ने की? तो भारत ने की है। आपके पाठ्यक्रम में मेंशन है दोस्तों कि राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय महत्व की समसामयिक घटनाएं, वहां से दोस्तों ये सिलेक्टेड क्वेश्चंस आपके उठाए जा रहे हैं। पूरी तरह से आप प्रिपेयर रहेंगे। हम आपको बता देना चाहते हैं आपके एग्जाम में दोस्तों 76 नंबर्स के क्वेश्चंस का जो वेटेज है, इनके पूरे पाठ्यक्रम को 32 पीडीएफ में हमारे द्वारा पूरी तरह से कवर किया गया है और ये पीडीएफ अभ्यर्थियों को दिए जा रहे हैं। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। क्या है, प्रो कबड्डी लीग के दसवें संस्करण के विजेता कौन बने हैं? तो पुणेरी पलटन है। नेक्स्ट ऑस्ट्रेलियन ओपन 2024 में पुरुष एकल का खिताब किसने जीता? तो जन्निक सिनर ने, जो कि इटली से आते हैं। नेक्स्ट उनहत्तरवें फिल्म फेयर पुरस्कार 2024 में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार किसने जीता? तो रणबीर कपूर ने। और उनहत्तरवें फिल्म फेयर पुरस्कार 2024 में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार किसने जीता? तो आलिया भट्ट। पूरी तरह से आप रिवाइज रखेंगे। नेक्स्ट स्पेस इंडिया ने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है? तो संजना सांघी को। नेक्स्ट वर्ष 2024 में आईसीसी टी ट्वेंटी विश्व कप के ब्रांड एम्बेसडर किसे नियुक्त किया गया दोस्तों? तो उसैन बोल्ट और युवराज सिंह को, दोनों ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट लोकप्रिय आम के स्वाद वाले पेय स्लाइस आप लोग जानते हैं कि नई ब्रांड एम्बेसडर कौन बनी है? और नयनतारा है। और भारत के लोकप्रिय ब्रांड बिस्लेरी आप लोग जानते हैं बिस्लेरी की पहली वैश्विक ब्रांड एम्बेसडर कौन बनी है? तो दीपिका पादुकोण। पूरी तरह से आप अपडेट रहेंगे। करंट के क्वेश्चन थे दोस्तों जिनको हम लोगों ने एक साथ सॉल्व किए हैं। आगे बढ़ेंगे, थोड़ा सा हम लोग पीडीएफ के बारे में बात करेंगे, पुनः हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलेंगे। ध्यान देंगे दोस्तों, चार पीडीएफ यहाँ पे हमारा लगा हुआ है। हम लोग सबसे पहले बात कर लेते हैं UP पुलिस कांस्टेबल एग्जाम 2024 के बारे में। दोस्तों इसमें आपका जो 76 नंबर्स के क्वेश्चंस का वेटेज है, इनके पूरे पाठ्यक्रम को हमारे द्वारा 32 पीडीएफ में पूरी तरह से कवर किया गया। यह नया अपडेट है दोस्तों, नया वर्जन इस पीडीएफ को पूरी तरह से रेडी किया गया है। सौ रुपये इसकी पेड फीस रखी है। व्हाट्सअप नंबर आप लोगों के सामने, जहां पर आप जुड़कर पीडीएफ ले सकते हैं। सेकंड पीडीएफ जो हमारे द्वारा अभ्यर्थी को दिया जा रहा है, कंबाइंड पीडीएफ है, नया वर्जन रेडी हो गया है। बिहार एसएससी और बिहार पुलिस कांस्टेबल का आरपीएफ कांस्टेबल एवं एसआई एग्जाम 2024 का पीडीएफ भी हमारे द्वारा दिया जा रहा है। ट्वेंटी सिक्स पीडीएफ में इनके पाठ्यक्रम को कवर किया गया है, जिसमें टोटल आपके पचास नंबर्स के क्वेश्चन का वेटेज है। और लास्ट में दोस्तों एसएससी एग्जाम 2024 का पीडीएफ भी पूरी तरह से रेडी है। इसमें आपके दो एग्जाम निकल चुके हैं, आप जानते होंगे आपका सीपीओ और दोस्तों सीएचएसएल निकल चुका है। काफ़ी हेल्पफुल गया है हमारा पीडीएफ। आपका सीजीएल लगा है, एमटीएस भी लगा हुआ है। इसके बाद में दोस्तों जीडी भी आने वाली आप लोग जानते हैं। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। एक बात कहना चाहेंगे, ऑलरेडी जितने लोग दोस्तों पीडीएफ ले चुके हैं, हो सके तो आप प्रिंट आउट जरूर निकलवाएं, इससे एक अच्छी खासी सीट बन जाएगी। आप अंडरलाइन लगा के स्टडी कर सकते हैं। अगर आप इतना कर लेते हैं कम से कम समय में बिना इधर उधर भटके आप लोगों की प्रिपरेशन अच्छे खासे ढंग से क्लियर हो जाती है। अगला क्वेश्चन आपका क्या है, टिटनेस से शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो तंत्रिका तंत्र है। क्वेश्चन जनरल साइंस से आया, टॉपिक्स आप लोग जान गए होंगे, डायरेक्टली क्वेश्चन यहाँ से बनते हैं दोस्तों। पीलिया हो गया, रेबीज हो गया, चेचक हो गया आपका दोस्तों, क्षय क्षय रोग हो गया, ये सब बराबर आपके एग्जाम्स में कंटिन्यू पूछे जाते हैं कि इससे शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है। तो सीट आपके सामने है बराबर, इसमें से क्वेश्चंस आपके एग्जाम में बनते रहते हैं और रिपीट होते रहते हैं। इस सीट को आप लोग पूरी तरह से दोस्तों रिवाइज रखेंगे। चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन है, टेटनेस से शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो तंत्रिका तंत्र है, एक तरफ रोग के नाम, दूसरी तरफ प्रभावित अंग। सबसे पहले पोलियो की बात करें तो इससे शरीर के तीन अंग प्रभावित होते हैं, गला भी होता है, रीढ़ भी होती है और नाड़ी भी होता है। चेचक से दोस्तों संपूर्ण शरीर प्रभावित होता है और छोटी माता नामक रोग से भी संपूर्ण शरीर प्रभावित होता है। पीलिया से यकृत प्रभावित होता है। मोस्ट क्वेश्चन, सुपर क्वेश्चन आप कह सकते हैं, वन एग्जाम में हजारों बार पूछा गया है। रेबीज से दोस्तों तंत्रिका तंत्र प्रभावित होती है, पूरी तरह से आप अपडेट रहेंगे। आगे बढ़ते हैं, अगला आपका क्या है दोस्तों? टिटनेस। टिटनेस से क्या होता है? तंत्रिका तंत्र प्रभावित होता है। हैजा से दोस्तों आंत प्रभावित होती है। टाइफाइड से अभी आंत प्रभावित होती है। क्षय रोग यानी कि टीबी से फेफड़ा प्रभावित होता है। डिप्थीरिया से दोस्तों श्वास नली प्रभावित होती है। काली खांसी से श्वसन तंत्र, निमोनिया से दोस्तों फेफड़ा व कुष्ठ रोग से दोस्तों तंत्रिका तंत्र त्वचा प्रभावित होती है। सब कुछ पूरी तरह से आप अपडेट रखेंगे। एक एक क्वेश्चन की कीमत समझने का प्रयास कीजिए और टॉपिक्स को आप लोग पूरी तरह से अपडेट रखिए। आप जानते हैं दोस्तों आपको इस एग्जाम में दोबारा बैठने का मौका मिला है, अब ऐसे ही इस वैकेंसी को अपने हाथ से न जाने दें। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। क्या है? जेनेटिक कोड की खोज किसने की थी? हरगोविंद खुराना ने। ये आपका जनरल साइंस का ही टॉपिक आप जान गए हो। बायो से यहाँ से तीन सीटें आपके दोस्तों पीडीएफ में लगाई गई। या आपका दोस्तों फिजिक्स से महत्वपूर्ण यंत्रों से रिलेटेड, आपके केमिस्ट्री से रिलेटेड, और यहाँ पे दोस्तों बायो का जो हमारा चिकित्सा संबंधी खोज है वो सीट आपके सामने, वो टॉपिक आपके सामने है। पूरा तरह से पूरी तरह से दोस्तों सब कुछ इसमें कवर है, इसमें से क्वेश्चंस बनते रहते हैं, आपके एग्जाम में रिपीट होते रहते हैं, तो आप सब पूरी तरह से अपडेट रखेंगे। चलिए शुरू करते हैं। जेनेटिक कोड की खोज किसने की थी? करेक्ट आंसर हरगोविंद खुराना ने। अब एक तरफ आविष्कार और खोज के नाम, दूसरी तरफ आविष्कारक और खोजकर्ता के नाम। सबसे पहले इंसुलिन का टीका है जिसकी खोज बैटिंग ने की थी। हृदय परिवर्तन की खोज डॉक्टर क्रिश्चियन बर्नार्ड ने की थी। हैजा का टीका की खोज रॉबर्ट कोच ने की थी। डीडीटी की खोज दोस्तों डॉक्टर पॉल मुलर ने की थी। आगे बढ़ेंगे हम लोग, सब कुछ पूरी तरह से दोस्तों आप अपडेट रखेंगे। अगला क्या है? वेरी वेरी की चिकित्सा जिसकी खोज आइजकमैन ने की थी। जेनेटिक कोड की खोज हरगोविंद खुराना ने की थी। डीएनए की खोज जेम्स वाटसन तथा क्रिक ने की थी। बैक्टीरिया की खोज ल्यूवेन हाक ने की थी। पेनिसिलिन की खोज सर अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने की थी। रक्त परिवहन या रक्त संचरण की खोज विलियम हार्वे ने की थी। रक्त समूह की खोज कार्ल लैंडस्टीनर ने की थी। होम्योपैथी के जनक कौन माने जाते हैं दोस्तों? हनीमैन, ध्यान रखेंगे। अब विटामिन से रिलेटेड थोड़े से आप लोग कवर कीजिए। सबसे पहले दोस्तों विटामिन की खोज तो केवल फंक ने की थी, ध्यान रखेंगे। विटामिन ई की बात की जाए तो इसकी खोज मैकोलन एवं एम डेविस ने की थी। विटामिन बी की खोज मैकोलन ने की थी। चेचक का टीका की खोज एडवर्ड जेनर ने की थी, मोस्ट इंपॉर्टेंट। और टीबी की चिकित्सा की खोज रॉबर्ट कोच ने की थी। हम हाइड्रोफोबिया की चिकित्सा की खोज लुई पाश्चर ने की थी। और मलेरिया की खोज दोस्तों डॉक्टर रोनाल्ड रॉस ने की थी। सब कुछ पूरी तरह से आप अपडेट रखेंगे। पीडीएफ के बारे में थोड़ा सा दोस्तों ऑलरेडी बात हो ही चुकी है पीडीएफ की। नया वर्जन पूरी तरह से रेडी, कंबाइंड पीडीएफ हमारा बिहार एसएससी और Bihar police constable, railway all exam 2024 ready, SSC all exam 2024।
रेडी। और दोस्तों UP police constable exam का नया वर्जन पीडीएफ भी पूरी तरह से रेडी। अगला क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, देखेंगे हम लोग। क्वेश्चन रखा गया है, फुलहर झील भारत के किस राज्य में स्थित है? करेक्ट आंसर होगा उत्तर प्रदेश में। कहाँ पे? उत्तर प्रदेश में। क्वेश्चन कहाँ से आ गया दोस्तों, ध्यान देंगे, यूपी स्पेशल के स्टेटिक जीके से क्वेश्चन आया हुआ है, सीट आपके सामने लगी हुई है। अब देखेंगे दोस्तों आप लोग यूपी स्पेशल के बहुत सारे क्वेश्चंस आपको एक साथ यहाँ पे कवर होने वाले, ए टू जेड आप लोग पूरी तरह से इनको कवर करने का प्रयास करेंगे, यहाँ पे आप रिवाइज भी करने का प्रयास करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं हम लोग। क्वेश्चन क्या है हमारा, फुलहर झील भारत के किस राज्य में स्थित है? करेक्ट आंसर होगा उत्तर प्रदेश में। अब ये टू जेड आप लोग कवर कीजिए। पॉइंट नंबर वन से क्या है, उत्तर प्रदेश में लोकसभा सीटों की संख्या कितनी है? तो 80 है। कितनी? 80। नेक्स्ट, उत्तर प्रदेश में राज्यसभा सीटों की संख्या कितनी है? तो 31 है। नेक्स्ट दोस्तों, उत्तर प्रदेश में विधानसभा सीटों की संख्या की बात की जाए तो 403 है। वह उत्तर प्रदेश में विधानसभा परिषद सीटों की संख्या बात की जाए तो 100 है। पूरी तरह से आप अपडेट रहेंगे, कहीं पर भी कोई कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए। एक एक क्वेश्चन की कीमत आप समझने का प्रयास करें। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। क्या है, उत्तर प्रदेश के किस जिले में तुलसी मानस मंदिर स्थित है? तो वाराणसी में। कहाँ पे? वाराणसी में। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, सारनाथ मंदिर उत्तर प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो वाराणसी में। किस दोस्तों जिले में? वाराणसी में। रिवाइज जरूर करेंगे। नेक्स्ट, पवित्र स्थल नैमिषारण्य उत्तर प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो सीतापुर में। अगला है काशी विश्वनाथ मंदिर, आप लोग नाम सुने होंगे, करंट का भी दोस्तों यहाँ में है मेंशन। उत्तर प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो वाराणसी में स्थित है। का क्या? काशी विश्वनाथ मंदिर। आगे बढ़िएगा, ताला नगरी किस शहर के का उपनाम है? आप लोग रट चुके होंगे, अलीगढ़ का नाम है। किसका? अलीगढ़ का। आगे बढ़िएगा, अगला क्वेश्चन आपका क्या लगा हुआ दोस्तों देखेंगे, बागों का नगर किस शहर का उपनाम है? तो लखनऊ का है। नेक्स्ट, नवाबों का शहर किस शहर का उपनाम है? तो भी लखनऊ का है। अगला है महात्मा बुद्ध का महापरिनिर्वाण कहाँ पर हुआ था? तो एक कुशीनारा में हुआ था। नेक्स्ट, अठारह सौ सत्तावन के प्रथम स्वतंत्रता आंदोलन की शुरुआत कहाँ से हुई थी? मेरठ से हुई थी। कहाँ से? मेरठ से, कभी नहीं भूलेंगे आप लोग। नेक्स्ट, चौरी चौरा की चौरी चौरा की घटना कब हुई थी दोस्तों? चार फरवरी उन्नीस सौ बाईस को हुई थी। डेट जरूर प्रिपेयर रखेंगे। Next, Hindustan socialist republican association के सेनापति कौन चुने गए थे? भगत सिंह। अगला है उत्तर प्रदेश के किस जिले में सर्वाधिक वर्षा होती है? तो गोरखपुर में। नेक्स्ट, उत्तर प्रदेश में वर्षा मुख्यतः किस मानसून से होती है? तो बंगाल की खाड़ी से। पूरी तरह से दोस्तों आप इसको अपडेट रखेंगे। अब चलिए थोड़े से दोस्तों डाटा के क्वेश्चन आपके जनगणना से उठाए गए हैं, उनको आप लोग पूरी तरह से कवर कीजिए। पहला क्वेश्चन क्या है दोस्तों, वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश की जनसंख्या कितनी है दोस्तों? तो उन्नीस करोड़ अट्ठानबे लाख बारह हजार तीन सौ इकतालीस। नेक्स्ट, वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार राज्य की में पुरुष जनसंख्या की बात की जाए तो दस करोड़ चौवालीस लाख अस्सी हजार पाँच सौ दस। नेक्स्ट, वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश में महिला जनसंख्या तो नौ करोड़ तिरपन लाख इकतीस हजार आठ सौ इकतीस, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट, उत्तर प्रदेश की दस की यानी 2001 से 2011 के बीच की बात की जाए जनसंख्या वृद्धि दर, सुपर क्वेश्चंस लगाए गए हैं तो दोस्तों 20.2 परसेंट। नेक्स्ट, जनगणना 2011 के अनुसार सर्वाधिक साक्षरता वाला जिला उत्तर प्रदेश का तो गौतम बुद्ध नगर, और जनगणना 2011 के अनुसार सबसे कम जनसंख्या वाला जिला तो महोबा है। सब कुछ आप पूरी तरह से अपडेट रखेंगे, एक एक क्वेश्चन दोस्तों यहाँ पे चुन के लगाए गए हैं, ध्यान रखेंगे।
आगे बढ़िएगा, अगला क्वेश्चन क्या है, उत्तर प्रदेश का सबसे घना बसा जिला कौन सा है दोस्तों? तो लखनऊ है। नेक्स्ट, वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में लिंगानुपात तो 912 है। अगला, भारत की जनसंख्या का लगभग कितना भाग उत्तर प्रदेश में रहता है? तो दोस्तों छठा भाग है। नेक्स्ट, शारदा नदी को किस नाम से पुकारा जाता है? तो काली नदी, यानी काली नदी का दूसरा नाम शारदा नदी है, दोनों तरफ से ध्यान रखें। सोन नदी की कुल लंबाई कितनी है? सात सौ चौरासी किलोमीटर। नेक्स्ट, सिंध नदी की कुल लंबाई कितनी है? तो 416 किलोमीटर। और फुलहर झील जो हमारा क्वेश्चन बन के आया था, भारत के किस राज्य में स्थित है? उत्तर प्रदेश में। ये हम लोग दोस्तों स्टेटिक जीके के क्वेश्चंस कवर किए हैं, कहाँ से? यूपी स्पेशल से। सब आप पूरी तरह से कवर रखेंगे। पीडीएफ के लिए हमारा व्हाट्सअप नंबर लगा हुआ है। बढ़ेंगे दोस्तों हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन हमारा क्या है दोस्तों, देखेंगे हम लोग। क्वेश्चन रखा गया है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? करेक्ट आंसर होगा अट्ठाईस दिसंबर अठारह सौ पचासी को। कब? अट्ठाईस दिसंबर अठारह सौ पचासी को। क्वेश्चन कहाँ से आ गया दोस्तों? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना को लेकर आया, यानी आपका मॉडर्न हिस्ट्री ऑफ पॉलिटी दोनों सब्जेक्ट यहाँ पे इंटरलिंक करते हैं। शीट आपके सामने है, पूरी तरह से आप इसको रिवाइव रखेंगे तो दोस्तों बहुत सारे क्वेश्चंस आपके एक साथ कवर रहेंगे। चलिए शुरू करते हैं हम लोग। क्वेश्चन क्या हमारा, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? अट्ठाईस दिसंबर अठारह सौ पचासी को। पहले पॉइंट से भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना अट्ठाईस दिसंबर अठारह सौ पचासी को बम्बई, जिसे हम लोग वर्तमान मुंबई के नाम से जाने जानते हैं, के गोकुलदास तेजपाल संस्कृत महाविद्यालय में की गई थी। इसमें कुल बहत्तर प्रतिनिधियों ने भाग लिया था। पूरी तरह से अपडेट रहेंगे, क्वेश्चन से हजारों बार पूछा गया है। नेक्स्ट, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के जनक यो हुम है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष व्योमेश चंद्र बनर्जी, आप लोग जानते हैं, डब्ल्यू सी बनर्जी। नेक्स्ट, तत्कालीन वायसराय की बात की जाए, यानी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना के समय भारत के तत्कालीन वायसराय तो लॉर्ड डफरिन थे। नेक्स्ट, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष बदरुद्दीन तैयब जी, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम महिला अध्यक्ष एनी बेसेंट और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के वर्तमान अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे हैं। अपडेट रहेंगे। अब चले कुछ स्टैंडर्ड क्वेश्चंस यहाँ से आप लोग कवर कीजिए, ध्यान देंगे आप लोग, इंपॉर्टेंट पॉइंट है हमारा। पहला पॉइंट, 1924 के बेलगाम जो कि कर्नाटक में पड़ता है में हुए भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन की अध्यक्षता महात्मा गांधी के द्वारा की गई थी। महात्मा गांधी केवल एक बार भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष बने थे। पूरी तरह से इस फैक्ट को आप लोग क्लियर रखिएगा। नेक्स्ट, इकतीस दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का वार्षिक अधिवेशन तत्कालीन पंजाब के प्रांत पंजाब प्रांत की राजधानी लाहौर में हुआ। इस ऐतिहासिक अधिवेशन में कांग्रेस के पूर्ण स्वराज्य का घोषणा पत्र तैयार किया गया तथा पूर्ण स्वराज को कांग्रेस का मुख्य लक्ष्य घोषित किया गया। घुमा घुमा के पूछा है ये क्वेश्चन, ध्यान रखेंगे। पूर्ण स्वराज की मांग घोषणा या लक्ष्य कब निर्धारित किया गया, कौन सा अधिवेशन? तो इकतीस दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस का जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का दोस्तों लाहौर में अधिवेशन हुआ था और इस अधिवेशन की अध्यक्षता पंडित जवाहरलाल नेहरू ने की थी, ये भी ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट, भारत का राष्ट्रगान जनगण मन है, सभी लोग जानते हैं, जो कि सर्वप्रथम यह ध्यान दीजिए सत्ताईस दिसंबर उन्नीस सौ ग्यारह को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन में गाया गया था। अब दो पॉइंट आप मोस्ट इंपॉर्टेंट देखिए। पहला दोस्तों सेंटेंस है, नरम दल और गरम दल के बीच फूट वर्ष उन्नीस सौ सात में कांग्रेस के सूरत अधिवेशन में पड़ी थी। इस अधिवेशन की अध्यक्षता डॉक्टर रासबिहारी घोष ने की थी। नेक्स्ट, उन्नीस सौ सोलह के लखनऊ अधिवेशन में तिलक और एनी बेसेंट के प्रयासों से दोनों दल पुनः एक हुए। कांग्रेस के इस अधिवेशन की अध्यक्षता अंबिकाचरण मजूमदार ने की थी। पूरी तरह से आप अपडेट रखेंगे। आगे बढ़ते हैं दोस्तों हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
ये पीडीएफ के लिए दोस्तों हमारा व्हाट्सएप नंबर लगा हुआ है। बढ़ेंगे दोस्तों हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन हमारा क्या है, भारतीय संविधान सभा की प्रथम बैठक कब हुई थी? करेक्ट आंसर होगा नौ दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को। ध्यान रखेंगे दोस्तों, हम बराबर बताते हैं आप लोगों को कंटिन्यू, जहाँ पे हम डेट मेंशन करते हैं आप पूरी तरह से प्रिपेयर रहेगा, क्वेश्चन वहाँ से बनते हैं, इसलिए हमारे द्वारा रखा जाता है। क्वेश्चन कहाँ से, भारतीय संविधान सभा के निर्माण को लेकर आया है दोस्तों। तो आप जानते हैं बहुत सारे फैक्ट यहाँ से आपके निकलते हैं, संविधान निर्माण से लेकर दोस्तों संविधान जब तक बना, बना उसमें समितियाँ सारे कुछ पारित कब किया गया, कब क्या हुआ कब क्या नहीं, अधिवेशन पूरा ए टू जेड यहाँ पे सीट लगी, इसी में से क्वेश्चन आपके एग्जाम में बनते रहते हैं, रिपीट होते रहते हैं। तो इस सीट को आप लोग पूरी तरह से अपडेट रखेंगे। चलिए शुरू करते हैं। भारतीय संविधान सभा की प्रथम बैठक कब हुई थी? नौ दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को। पहले पॉइंट से शुरू कीजिए। कैबिनेट मिशन की संस्तुतियों के आधार पर भारतीय संविधान के निर्माण के लिए संविधान सभा का गठन जुलाई उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी में किया गया था। कैबिनेट मिशन योजना ध्यान रखें, डाकली बनता है संविधान सभा का गठन किस दोस्तों योजना के आधार पर किया गया, तो कैबिनेट मिशन योजना है। नेक्स्ट, भारतीय संविधान सभा की प्रथम बैठक तो नौ दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को संसद भवन के केंद्रीय कक्ष में प्रारंभ हुई। इसी बैठक में डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा को सर्वसम्मति से अस्थायी अध्यक्ष चुना गया था, यह ध्यान रखें। नेक्स्ट, भारतीय संविधान सभा की अगली बैठक जो कि ग्यारह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को हुई थी, इसी बैठक में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष चुना गया। अगला पॉइंट, तेरह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को पंडित जवाहरलाल नेहरू ने उद्देश्य प्रस्ताव प्रस्तुत कर संविधान की आधारशिला रखी थी। तो उद्देश्य प्रस्ताव संविधान सभा में किसने पेश किया था, प्रस्तुत किया था? पंडित जवाहरलाल नेहरू ने। कब? तेरह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को। अगला पॉइंट, संविधान निर्माण के समय विभिन्न समितियों का गठन हुआ था, आप लोग जानते होंगे, जिसमें प्रारूप समिति मोस्ट इंपॉर्टेंट, जिनके अध्यक्ष डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे। अब चलिए समितियों की बात हुई है तो जितनी समितियां गठित की गई थी उनको हम लोग पूरी तरह से कवर करते हैं। ध्यान देंगे, संविधान सभा की प्रमुख समितियों का नाम है, यानी पहले प्रमुख समितियों के नाम फिर अध्यक्ष के नाम। सबसे पहले प्रारूप समिति जिनके अध्यक्ष डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे। फिर दोस्तों संघ संविधान समिति जिनके अध्यक्ष पंडित जवाहरलाल नेहरू थे। फिर प्रांतीय संविधान समिति जिनके अध्यक्ष सरदार वल्लभ भाई पटेल थे। फिर कार्य संचालन समिति जिनके अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। फिर मूल अधिकारी एवं अल्पसंख्यक समिति जिनके अध्यक्ष सरदार वल्लभ भाई पटेल थे। और लास्ट है झंडा समिति जिनके अध्यक्ष जे बी कृपलानी थे। सब आप अपडेट रखेंगे, ये मिलाने के लिए अलग अलग ट्रेंड से पूछा जाता है। अब कुछ क्वेश्चन आप यहाँ से कवर कर लीजिए ताकि ये टॉपिक आपका कंप्लीट हो जाए। ध्यान देंगे, संविधान छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास ईस्वी को बनकर अब इस दिन ये रेडी हो गया और इसी दिन इसे अंगीकृत यानी कि पारित किया गया। संविधान सभा की अंतिम बैठक जो कि 24 जनवरी 1950 को हुई थी, उसी दिन संविधान सभा द्वारा डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को भारत का प्रथम राष्ट्रपति निर्वाचित किया गया। नेक्स्ट, मूल संविधान में तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद, बाईस भाग और आठ अनुसूचियां थीं। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को भारतीय संविधान के जनक के रूप में जाना जाता है। ये हमारा पीडीएफ के लिए मेंशन दोस्तों व्हाट्सएप नंबर हुआ है। बढ़ेंगे दोस्तों हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन हमारा किस टॉपिक से देखेंगे दोस्तों हम लोग। क्वेश्चन रखा गया है राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या पाँच यानी कि नेशनल हाईवे नंबर फाइव किनको किससे जोड़ता है? कोलकाता चेन्नई। इसको हम रिवाइज भी करवा चुके हैं, ध्यान रखिएगा क्वेश्चंस बराबर बनते हैं। तो दो जो दस दोस्तों महत्वपूर्ण राष्ट्रीय राजमार्ग है, आप लोग उनको कवर कर लीजिए किनको किससे जोड़ता है। एक तरफ राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या यानी नेशनल हाईवे नंबर संख्या दी गई, दूसरी तरफ मार्ग।
पहला दोस्तों राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या एक यानी कि नेशनल हाईवे नंबर वन, जो कि दिल्ली को अंबाला से, अंबाला को जालंधर से, जालंधर को अमृतसर से और लास्ट में पाक सीमा तक जोड़ता है। राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या दो की बात की जाए दिल्ली को कोलकाता से, राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या तीन आगरा को मुंबई से, राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या चार मुंबई को चेन्नई से। सब आप पूरी तरह से अपडेट रखेंगे। आगे बढ़िएगा। और क्या क्या है दोस्तों, राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या पाँच की बात की जाए तो कोलकाता को चेन्नई से, राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या छः जो कि कोलकाता को मुंबई से, राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या सात वाराणसी को कन्याकुमारी से, राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या आठ दिल्ली को जयपुर, राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या नौ पुणे टू विजयवाड़ा और लास्ट है राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या दस जो कि दिल्ली को फिरोजपुर से जोड़ता है। पूरी तरह से आप अपडेट रखेंगे। तो दोस्तों ये थे हमारे इस सीरीज़ के टॉप एमसीक्यूज के प्रश्न जिनको यहाँ पे हम लोगों ने सॉल्व किए हैं। उम्मीद है दोस्तों आप सभी लोगों ने सॉल्व किए होंगे और देखे होंगे कि यहाँ से आपके कितने प्रश्न सही हो रहे हैं। तो दोस्तों इसी तरह के वीडियोस के लिए आप हमारे स्टडी चैनल SHIVKRUPA CLASSES से जुड़ें व चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारे द्वारा दी जाने वाले सभी वीडियोस आप क्रम से सबसे पहले देख सकें। तो मिलते हैं दोस्तों हम नेक्स्ट वीडियोस में। Thanks for watching.